ने जो CEO और NRC जो कानून बनाया है ये एक धर्म को पूरा पूरा टार्गेट किया गया है लेकिन लोग इस गलत फेमी में ना रहे ये आने वाले वक्तों में SC, ST, OBC ये हर जाती और धर्म के उपर इसका टार्गेट किया जाएगा जिससे दुश्मनी होगी उसके नाम पे इस महिंगाई कई धर बढ़ गई है, Reserve Bank का खजाना खाली हो चुका है, Defense के अंदर जो भी आज बॉर्डर के उपरा उसकी आज हमें इंफोर्मेशन नहीं मिर रही है, इसलिए ये सरकार जो एक भरस्ट और एक जाती वाद और एक कम्यूनल सरकार है, जो सिर्फ और सिर्फ ये हं जनता है, उनसको ये आदेश देते है, ये उनसे निवेधन करते है, कि हर जगा ये परदर्शन किये जाए, जिस तरह इंद्रा गांदी के ड़ाएं पर पुरत देश ने एक होके अमर जैंसी के खिलाब लादा, उसी तरह इस कानून के खिलाब पुरी जनता एक साथ होके मि लड़े, बस यही दन्यवार आपके लाजाएं. बीजेपी और आरेसस की मानसिक्ता ही है, कि सविधान को किस परकार से खत्म किया जाए, उसको हटाए जाए. ये हम होने नहीं देंगे, ये केवल मुसलिमों का प्रोटेस नहीं है, इसमें सारे हिंदू, मुसलिम, सीक, किसा ही सभी है, क्यूंकि भारत के हम नागरिक है, और मोदी और अमित से हमें राष्टेता ना सिखा है, कि हमको हमारा धरम बताने के लिए हमें ये बताना पड़े, पैचान पदर, अगर आपको ये ही था, तो आदार कार्ट को नश्ट करो, आप पासपोर्ट को नश्ट करो, आप पेन कार्ट को नश्ट करो, इतने पुरावे देने के बावजूब आज NPR लगाने का आवशक्ता क्या है NPR हर 10 साल में होता है यह सारे सरकार कर रही है लेकिन NPR की आड़ में मोदी साब NRC घुसाना चाहते हैं हम उसका विरोध कर रहे हैं और जो NPR में पहले 12 कोलम ते अभी इसमें 21 कोलम में लिखना चाहते दे लेकिन अभी यह जो पूछेंगे वह हमें बताना पड़ेगा हम इसके खिलाप यहां पर आये हैं और यह यहां पर खत्म नहीं होगा जब तक इस जानुन को यह लोग पीछे नहीं लेंगे जब तक हम सड़कों पे रहेंगे हम किसी परकार से प्रोटेस कर करना चाहते हैं यह कभी इनकी सोज और इनकी जो तार्गेड हो कभी होने अबशान नहीं है यह बाबासाब अमिट करका और बापू का देश रहेंगा अबेशा इस देश के अंदर इन्होंने बटवारा करने की फिर से कोशिश करी CAA कानून लगाया इन्होंने पड़ोस के बच्चे को अपने गोद में बिढ़ा कि अपना बच्चा बनानी की कोशिश कर रहे है और जो अपना खुद के अउलाद है उसको कह रहे हैं कि तुम पुरूफ करो कि तुम हमारी आउलाद हो करके जो हमारे प्राइमिनिस्टर साथ अपनी खुद की डिगरी पुरूफ नहीं कर सकते वो हमसे हमारी नागरिकता पुरूफ करने की बात कर रहे है इसके खिलाफ हम इस देश में पैदा हुए और इन्शालला उताला इस देश की मट्टी में मरें करेंगे और यहीं दफन होईंगे जितने भी हमारे भाई लोग यहां पर जमा है कोई जातीवात का बेदबाव नहीं रखते हुए सब जन इस हुकूमत के खिलाफ एक आवाज में एनरसी और सी डबले के खिलाफ है और जब तक ये कानून पीछे नहीं होगा इन्शालला उ उसके लिए हम मरते दम तक लड़ते रहेंगे और बाबा बनाया है उसके उपर अगर किसी किसम की आचाही समीधान के उपर तो उसके लिए हम अपनी जान तक के कुर्बान करने को तहीं आ रहे हैं भारात मता की हिंदुस्तान